कोशन है, calculate the coefficient of correlation between the age of husband and wife दो चर दे रखे हैं, दो variables है husband और wife की age का जिसकी बीच में आपके coefficient of correlation गैद करना है, और ये calculation जो हमें calculation formula याने calculation विधी के दोरा करना है, ये सहसंबन्द गुणा calculate करने का सबसे important method है, जिसके बारे में exam में अक्सर पूछा जाता है हलो दोस्तो, मैं हूँ नकुल सर, आपको मैं आज coefficient का लेक्चर नमबर त्री बताने जा रहा हूँ जिसमें calculate करना है, coefficient of correlation, coefficient of correlation ये जोई calculation है मैं आपको बतावाँ, direct method, जहांपर direct method में coefficient of correlation निकानने का formula होता है R equal to sigma xy upon under root sigma x square multiply y sigma y square इस formula का use करते हुए हम इस question का correlation calculate करेंगे तो किस तरह से करेंगे, correlation calculate करने के लिए सबसे पहले हम इस तरह के साइक के table त्यार कर लेते हैं जहां पर हमें x square और x y square और x y का summation निके total निकल हुए इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले division calculate करेंगे और division के लिए हमें x calculate करने के लिए जो x series दे रख रहा है, उसमें से हम उसके mean निकी x mean जो है minus करेंगे तो सबसे पहला काम हम जो करेंगे, वो है mean calculate करेंगे, mean के लिए हम x को total करेंगे, तो यह जो total आ रहा है यहां पर, इसका total है इसको total कीजिए 174, 177 हो गया और number के तने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 number है that means subsequent हम calculate करेंगे, mean x, इसका x का, ती formula हो जागा sigma x upon n, that means sigma x से भी कर देगे है, कितना है 174, यह हो गया 174 divided by 6, 6 से इसको divide किया, तो आया 6 बंजा 6, 6 to the 12, बिचा 5, 6, 9 जा 54, तो यह आगे 29 हमारा x, इसी तरह से हम calculate करेंगे y भी, y का total कीजिए y का mean गयाद करने के लिए हमें इसका total करेंगे, तो इसका total आ रहा है, 156 that means mean of y, एने की mean of y equal to हो जाएगा, sigma y upon n, equal to sigma y calculate किया, अभी आट किया, 156 upon 6, यह हो गया, 6 बंजा 6, बिचा 3, 6 to the 12, 6 to the 36, 26 आगे, अब यह है 29, एने की यहाँ पर mean है 29, और यहाँ पर y है 26, अब यहाँ पर हम मानस करते जलेंगे, 21 से 29 मानस किया, तो आया मानस का 8, 22 में से 29 मानस किया, यह मानस का 7, 28 में से 29 मानस किया, मानस का 1, 32 में से 29 मानस किया, 3, यह प्लस का, 35 में से 29 मानस करेंगे, यह आएगा प्लस का 6, और 36 में से 29 मानस करेंगे, यह आएगा प्लस का 7, अब हम है x चाहिए x की दिए 8 7 15 1 16 मानस का और यह हो गया 15 13 16 प्लस का that means यहाँ पर आ गया sigma x equal to 0 ठीक है यहाँ तक अपर clear हो गया अब आप निकालेंगे x square जो भी निकाला हमने x भी मानस करके वो इसका square करेंगे तो 8 का score आ जाएगा 64 7 का 49 1 का 1 3 का 9 6 का 36 और 7 का 49 सबको total कीजिए जो total करेंगे यहाँ पर आएगा sigma x square equal to सबको अगर total करते हैं तो इसका total आएगा 208 clear अब हम y की तरह आते हैं हमारा y का mean आए 26 तो deviation of y calculate करने के लिए y से y की mean को minus करेंगे 18 में से 26 minus किया तो यहाँ पर आएगा minus का 8 20 में से 26 minus किया minus का 6 फिर 25 में से 26 minus करेंगे यहाँ बन 30 में से 26 minus करेंगे तो 4 थर्टी बल से 26 minus करेंगे आएगा 5 32 में से 26 minus करेंगे आएगा 6 इसको राट के लिए 14 और 1 यह हो गया minus का 15 और इधर भी हो गया minus का sorry plus का 15 तो टोटल किया है यहाँ सिग्मा वाई एक कर दो आएगा 0 अब calculate करेंगे y का square y का score हो गया 8 is 64, 66 is 36 यह हो गया 1, 44 is 16, 55 is 25, 66 is 36 टोटल निकालेंगे sigma y score इसका total किया तो यह आगया 178 अब हमारा last हमें चाहिए xy अनिकी deviation of x multiply by deviation of y दोनों का multiply कर देंगे x और y के तो 8 के multiply 8 से किया 8 is 64, minus minus plus 7 के multiply 6 का 7 6 और 42 1 1 जा 1, 3 4 जा 12, 6 5 जा 30 और 7 6 जा 42 अब इसको xy को total करेंगे हैना कि sigma xy e total आगया 191 तो हमने सब कुछ जो है calculate कर लिया अब हमारा formula क्या होता है formula है sigma xy upon under root x square multiply by sigma y square इसका use करेंगे हम formula में जो कुछ भी specific note कर लेंगे here sigma xy sigma xy कितना आ गया 191 यह है sigma 191 इसको लेकर लेंगे यह हो गया 28 और y-score आ गया 178 इकल to 178 अब यहाँ पर हम formula करेंगे that means r equal to sigma x xy divided by under root sigma x square multiply by sigma y square आप आप हमने formula में यूज किया तो यह आगे आपका xy दे रखा है 191 divided by under root sigma x square है 208 multiply by sigma y square है 176 के लिए अब हम करेंगे यहाँ पर सबसे पहले 208 और 178 को multiply करेंगे इन दोनों का अगर multiply करते हैं तो multiply किसें से हमें calculate होके आ रहा है 37,024 हमें मिल रहा है अब इसके आगे हम calculate करेंगे इसका under root निकालेंगे 191 divided by इसका under root निकालेंगे यहाँ पर 37,024 इसका under root निकालने का तरीका इस तरह से होता है हमने इसका pair वन आ लिया 1 1 1 1 2 27,0 calculate कर दिया अब यह आ जाएगा कितना 9 time पे 9 9 81,9 12 18,18 और 18 और 18 और 26 9 8 कर दिया यह होगे 9 9 18 और 3 हमने इसको minus कर दिया बच्छे का 9 और इससे उतारहता होने 24 4 तो यह कितने जाएगा यहां पर जाएगा यह टू टाइम करेंस किया टू टू टो बढ़ा यहां पर डबल 0 एक पर प्वाट बढ़ाने से पर डबल जिरो बढ़ता है अब इसके आगे हमने फोर टाइम डिवाइड करेंगे तो फोर फोर जा 16, 4 फोर 16 वाइड और साथ से जैन 4 यज थार्टी टू 33, 4 ती त्री टू टू आफ्री 15 तो कितना आगे लगवार होगा टू टाइम ते निकालेंगे इसको फोर एड कर दिया 4, 4, 8, 4, 8, 3 मैनस किजिए 4 9, 7, 8, 2 9, 3, 8, 6 यह फॉइंट लगा हुआ हम दो बर कर सकते हैं अब इसके आगे हम 2 टाइम और दे देंगे 2, 2s are 4 2, 8s are 16 2, 4s are 8, 1, 9 2, 8s are 16 2, 3, 6 लगभा लगभा 2 cash पसा रहा है कि ज्यादा हो रहा है तो ज्यादा हो रहा है कि रिवंडर बन बच रहा था तो हम इसको 2 का ही रखेंगे यहाँ पर यह calculate हो गया है 192.4 2 approximately यह approximately बेद हुआ है अब इससे हमें 0 अटा दिया डबल 0 लगाया तो इससे हमें इसको डिवाड किया तो डिवाड करने का जो आंसर आएगा 0.993 यह डिवाड करने का जो आंसर आ रहा है इस यह जो आंसर है वारा जूम ने calculate किया है Thank you